हे गाइस welcome back आज आपके लिए मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ पनीर कोफ्ता या Veg Kofta Curry Recipe, वो भी सबसे ईजीएस्ट वे में, क्योंकि इसमें आपको ज़्यादा ग्राइंडिंग बाइंडिंग नहीं करनी पड़ेगी। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। एक यहाँ पे मैंने पैन लिया है, उसमें एक कप पानी डाल दिया है। अब इसमें मैं तीन चार मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डाल दूँगी। इसके साथ मैं इसमें ऐड करूँगी चार लौंग, दो हरी इलायची, छोटी इलायची। इसके साथ इसमें हम डालेंगे अदरक के एक इंच का टुकड़ा और पाँच सात गार्लिक या लहसुन की कलियाँ। अब हम इसमें 10 से 15 टूटे हुए काजू ऐड करेंगे और टमाटर के पूरा गलने तक हमें इसको पकाना होगा। तो अब आप इसे अच्छे से मिक्स करके आठ मिनट के लिए छोड़ दीजिए। ये देखिए टमाटर पूरी तरह गल चुके हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और ठंडा होने के बाद इसे हमें ग्राइंड करके पेस्ट बनाना है। अब हम कोफ्ते बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने पनीर लिया है और पनीर की हाफ क्वांटिटी में मैंने बॉइल्ड आलू लेकर मैश किया है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे, साथ में ऐड करेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च और इसमें डालेंगे तीन से चार टेबलस्पून मैदा या कॉर्नफ्लावर और इसको हल्के हाथों से मिक्स करते हुए इसके कोफ्ते तैयार करेंगे। एक एक करके आप इसके कोफ्ते बना लीजिए और इसे मैदा या कॉर्नफ्लावर में रोल करके अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। मीडियम फ्लेम पे मैंने इन कोफ्तों को डालकर फ्राई कर लिया है। एक से डेढ़ मिनट लगेगा इसे एक साइड फ्राई होने के लिए, फिर इसे आप टर्न करके दूसरी साइड भी फ्राई करें। तो हमारे कोफ्ते बनके तैयार हो गए हैं और ये देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी है, जैसा हमें चाहिए था। अब करी बनाने के लिए एक पैन में ऑयल गरम करें और उसमें जो हमने टमाटर का पेस्ट बनाया था उसे डालकर चार पाँच मिनट के लिए हम यहाँ पर उसे फ्राई करेंगे। उसके बाद आप इसमें सारे ड्राई स्पाइसेस ऐड करिए। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और गरम मसाला पाउडर। अब इन सबको हम कुछ पाँच सात मिनट के लिए तेल के रिलीज़ होने तक अच्छे से पकाएँगे। हमारा मसाला पक चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी बटर, ये ऑप्शनल है। और इसमें साथ में मैं डालूँगी कस्तूरी मेथी, थोड़ी सी फ्रेश क्रीम और आधी चम्मच शक्कर।
अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें आप थोड़ा सा पानी डालकर इसे कुछ पाँच सात मिनट के लिए फिर से पका लीजिए और उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। अब इसमें धनिया पत्ती डालकर आप इसे सर्व कर सकते हैं। सर्व करने के लिए पहले आप प्लेट में कोफ्ते रख लें, उसके ऊपर से करी को डालें। अगर आप कढ़ाई में ही कोफ्ते डाल देंगे तो वो सौगी हो जाएँगे और फैल जाएँगे। Thanks for watching.